Welcome once again बेटा, हम जो Collective security का चैप्टर जो रीड कर रहे थे उसे समझा था पिछली वीडियो में, उसी का ही नेक्स्ट टॉपिक है similarities and dissimilarity between collective security and balance of power. अगर 50% चांस उसके होते हैं तो 50% चांस इसके है कि हाँ ये जो क्वेश्चन आ जाता है और ये बार बार क्वेश्चन आ रहा है। यहाँ बेटा आप देख सकते हो third question, analyse the mutual relations between collective security and balance of power. जब इस प्रकार भी क्वेश्चन आए तो आपने क्या करना है, पहले उसकी जो सिमिलैरिटीज है वो लिख देनी है कि collective security and balance of power की सिमिलैरिटीज की हैं, और देन आफ्टर बाद में आपने Dissimilarity करनी है और एंड में आपने उसका कंक्लूजन निकालना है। और जहाँ ऐसे क्वेश्चन बनकर आ रहा है, write down the similarities and dissimilarity between the collective security and balance of power. ठीक है, ये वैसे दो चैप्टर है, Collective security अलग चैप्टर है, Balance of Power अलग चैप्टर है। लेकिन आपने अगर फोर्थ सेम की पॉलिटिकल साइंस आपने किया था तब भी आपने देखा था कि दो दो चैप्टर को कई बार वो इंक्लूड करके, ठीक है ना, जो न, जिनकी चीज़ें मिलती जुलती हैं, जैसे हमने राइट एंड ड्यूटीज पढ़े थे, लिबर्टी एंड जस्टिस पढ़ा था, ठीक है, ऐसे दोनों चैप्टरों को मिक्स करके वो क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं, डाल सकते हैं। तो कई बार स्टूडेंट सोचते हैं कि हम ऐसे क्वेश्चन कैसे लिखें, तो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान से आपने रीड आउट करना है। पॉइंट्स आपने पढ़ने हैं, आंसर बहुत ईजी है इसके, पॉइंट्स को ध्यान में देखना है। अगर आपको Balance of Power का मीनिंग पता है, Collective security का मीनिंग पता है, तो आप इजीली ही अटेम्प्ट कर सकते हो। इस क्वेश्चन को छोड़ना नहीं है आपने। जैसे बेटा जब ऐसे क्वेश्चन आ जाता है तो आपने उसका टॉपिक का पहले मीनिंग लिखना होता है, ठीक है। अब जैसे क्वेश्चन था collective security and balance power के सिमिलैरिटी एंड Dissimilarity, तो Collective security का पहले आप मीनिंग लिखोगे, एक दो डेफिनेशन लिखनी तो लिख सकते हो, then after Balance of Power का मीनिंग लिखोगे। तो मैंने पिछली वीडियो में Collective security का जो मीनिंग वहाँ पर लिखवाया था, एक ही याद करना तो मच बेटर, लेकिन यहाँ पर भी थोड़ा ईजी दिया गया है, आप ये भी लिख सकते हो। कहते हैं कि the simple meaning of the collective security is to establish international peace through collective efforts. Collective security का मतलब क्या है कि अपने कलेक्टिव एफर्ट्स के द्वारा इंटरनेशनल पीस को क्रिएट करना, कलेक्टिव एफर्ट्स के द्वारा इंटरनेशनल पीस जो है वो एस्टेब्लिश करना। Under this principle the security of each nation is considered the part of the international security. इस प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग ये माना जाता है कि हर देश ही इसका हिस्सा है, इंटरनेशनल सिक्योरिटी का हिस्सा है, और देयरफॉर अटैक अगर एक पर अटैक है तो इट मीन्स वो सभी देशों पर अटैक माना जाएगा। और Meaning of balance of power का, ठीक है, वो आप क्या लिखोगे? In the words, in the simple words, balance of power means to create such an international order. क्या करना? सच इंटरनेशनल ऑर्डर, जहाँ हमने क्या थे, कह रहे थे कि वो पीस एंड security क्रिएट कर रहे हैं। यहाँ क्या है कि इंटरनेशनल ऑर्डर ऐसा क्रिएट करना जहाँ पर कोई भी ग्रुप ज़्यादा जो शक्तिशाली ना बन सके, in which no single nations और ग्रुप, कोई भी ऐसा नेशन या कोई group of nations of allowed to be become so powerful that if it may become a threat to international peace and security. While expressing the other views about the balance of power, कि आपने मतलब लिखना है कि हाँ कि इसके अकॉर्डिंग क्या है कि Balance of Power में क्या है कि ये कोशिश की जाती है कि किसी भी ग्रुप को या किसी भी देश को इतना पावरफुल ना बनने दिया जाए कि वो दूसरे जो है दूसरे देशों के लिए, दूसरों के लिए जो है प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सके। बैलेंस मीन्स जैसे आपने स्केल देखा होगा, है ना, दोनों तरफ आप दो कुछ सामान डाल दो तो दोनों का बीच में इक्वल वगैरह बैलेंस होना चाहिए। एक का भी बैलेंस मान लो एक में, एक में पलड़े में आपने टू के जी डाला है, ठीक है, एक में मान लो फाइव के जी डाला तो क्या होगा, टू के जी वाला पलड़ा ऊपर चला जाएगा, फाइव के जी वाला नीचे चला जाएगा। तो बैलेंस क्या है, दोनों में सेम सेम होना चाहिए। इसी प्रकार दोनों देशों के बीच में या मतलब जो भी देश है उनके बीच में चाहे इकोनॉमिकली हो, चाहे अम्यूनिशंस हो, टेक्नोलॉजी हो, कुछ भी है, वो इक्वल होनी चाहिए। किसी के पास भी ज़्यादा कुछ नहीं होना चाहिए। अगर ज़्यादा हुआ तो वो अपने आप को डोमिनेट साबित करने की कोशिश करेगा, ठीक है। तो बैलेंस क्रिएट करना है। आगे इसके हम पढ़ते हैं, पहले हम करेंगे इसकी Similarities. Similarities बिटवीन द कि Collective Security and Balance of Power में Similarities क्या है। पहले तो दोनों का पर्पस सेम है, ठीक है, दोनों क्या पीस एंड security क्रिएट करना चाहते हैं। मेथड भी दोनों का सेम है कि दोनों चाहते हैं कि एक ग्लोबल पर एक प्रोपेंडस ऑफ पावर होनी चाहिए, ठीक है, सुपरमेसी पावर होनी चाहिए जिसके आगे सभी देश झुक जाएँ। अगर वो कह रहा है कि ये गलत है तो गलत है, अगर कह रहा है ठीक है तो ठीक है, ठीक है, एक प्रोपेंडेंसी पावर होनी चाहिए। देन आफ्टर वो ये मानते हैं कि वार को एज मीन्स मानते हैं कि अगर किसी तरह हमने पीस को, security को क्रिएट करना है तो वार जरूरी है। जैसे यूक्रेन में रशिया ने हमला किया तो हमें वहाँ पर security क्रिएट करनी है, पीस क्रिएट करना है, तो हम उस वार का वार पर ही रिस्पॉन्स देंगे, जवाब देंगे। तो वार जरूरी है, वार एज अ मीन्स है, ठीक है। Both collective security and balance of the power accept war as a means to establish international order. तो फोर्थ पॉइंट है to join the war is a duty of the states. तो जब भी वार होती है, ठीक है, एज ए जब वो security क्रिएट करना चाहते हैं, पीस क्रिएट करना चाहते हैं, तो हर स्टेट की एक ड्यूटी, हर स्टेट की ड्यूटी बन जाती है कि वो उसे ज्वाइन करे, वार को ज्वाइन करे, ठीक है, हर एक स्टेट की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है। Then after over preponderance of power is a dangerous for peace, कि कोई भी एक देश को अगर कोई ज़्यादा शक्तिशाली बन जाता है तो वो दुनिया के लिए, दुनिया की शांति के लिए वो खतरा है कि स्टेटस क्यों बनाना चाहते हैं दोनों ही, ठीक है, कि जैसी स्थिति है देशों की वैसी ही बनी रहे। Over centralisation of power can be become dangerous. अगर कोई भी किसी तरह भी किसी की पावर ओवर सेंट्रलाइजेशन हो जाती है तो वो खतरे खत, हानिकारक है, डेंजरस है। For this reason equal distribution of power होनी चाहिए, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर होनी चाहिए। पॉइंट्स को ध्यान में लर्न कर लेना तो आप अपनी वर्डिंग में अटैम्प्ट कर सकते हो। नेक्स्ट है equal perception of the peace. Peace के बारे में उनकी परसेप्शन भी दोनों की सेम ही है। दोनों क्या कहते हैं, Both have the common views about the peace. According to the balance of power, peace can be maintained only through the equal distribution of power. Through the balance of power, similarly, the principle of collective security accepts the balance of power among the nations as a condition for the maintenance of the international peace. Faith in the military cooperation to the end aggression. तो किसमें भेद करते हैं मिलिट्री में कि जो जो भी अग्रेशन देश बना हुआ, कोई देश हमलावर बना है, उसके खिलाफ मिलिट्री कार्रवाई की जाए तो मिलिट्री कॉपरेशन होना चाहिए। ये नहीं कि आपने हमने टेक्नोलॉजी दे दी है या पैसा दे दिया, आप मिलिट्री भी हेल्प करेंगे। ये इनकी सिमिलैरिटीज हैं। सिमिलैरिटीज में I think just only seven points ही आपके आ रहे हैं। नेक्स्ट है Dissimilarity क्या है, ठीक है। सिमिलैरिटीज चाहे हम दिख रहे हैं, लेकिन कुछ विद्वान कहते हैं कि सिमिलैरिटीज के कंपैरिजन Dissimilarity ज़्यादा है। वो कैसे है? डिसिमिलैरिटी में पहला पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट आता है collective security is cooperative. Collective security cooperative system है, बट जो Balance of Power क्या है, कॉम्पिटिटिव है। Collective security हमेशा क्या कहेगी कि पीस एंड security क्रिएट करने के लिए हमें कॉपरेशन चाहिए सभी की, ठीक है। बट अगर हम Balance of Power की बात करें तो वो उसके बीच में कंपटीशन होता है। जैसे फर्स्ट कोल्ड वार में क्या था, एक कंपटीशन चल रहा था ना Balance of Power में कि एक ने वार्सा पैक्ट बना लिया और दूसरी जो वेस्टर्न कंट्री थी दूसरों ने नाटो सीटो सेंटो बना लिया। तो वो क्या किस लिए बनाए, वो चाहते थे कि बैलेंस क्रिएट किया जाए, ठीक है ना। तो नेक्स्ट है all state takes part in collective security not balance of power. Collective security में जरूरी है कि हर स्टेट को पार्टिसिपेट करना ही पड़ेगा, बट Balance of Power में हर स्टेट पार्टिसिपेट नहीं करता, जो जिस इसका मेंबर है वही पार्टिसिपेट करता है। मान लो कि कोई नाटो सिटो सेंटो का या वार्सा पैक्ट का मेंबर था तो उसमें पार्टिसिपेट करेगा, अगर नहीं है तो किसी को कंपल्शन नहीं किया जाएगा। Loose organisation in the collective security but strong in the balance of power. जब Collective security में जो ऑर्गेनाइजेशन है वो लूज है, जैसे यूएनओ है, ठीक है ना, Collective security में, तो जब जैसे यूक्रेन में हमला हुआ, रशिया ने हमला किया, तो इंडिया ने बिल्कुल कह दिया कि मैं भी किसी के फेवर में नहीं हूँ, ना तो मैं रशिया की सपोर्ट करता हूँ, ना मैं यूएसए की सपोर्ट करता हूँ, ना मैं रशिया को गलत कहता हूँ कि हाँ कि तुमने हमला क्यों किया, ना मैं यूएसए के हक में हूँ कि नहीं भाई मैं आपके आपके लिए आपके फेवर में हूँ और आपके लिए जो आपके आर्मीज है वो भेजूँगा या कुछ भी है, वो चुपचाप ही खिसक गया। यानी कि यूएनओ में जब वोटिंग हुई थी कि रशिया को एग्रेसर माना जाए या ना माना जाए, तो वो एबसेंट ही हो गया। तो it means Collective Security में जो ऑर्गेनाइजेशन है वो लूज है, बट Balance of Power में स्ट्रांग होती है। जब नाटो के जितने भी देश थे वो टोटली सारे देशों ने फिर जो है यूक्रेन की हेल्प की। कोई ऐसा देश नहीं जिसने कहा कि नहीं चलो मुझे नहीं हेल्प करने की जरूरत, उसने जरूर की, उसमें जो स्ट्रांग होती है उनकी पोजीशन वगैरह। तो फोर्थ पॉइंट है in Collective Security enemies from the within where is the Balance of Power is outside. Collective Security में हो सकता है कि जो दुश्मन देश है वो उसके बीच में ही हो। मान लो Collective Security में रशिया भी, आपको पता है वो वीटो पावर है उसके पास भी, रशिया भी मतलब उसका मेंबर है, ठीक है ना। तो एक, एक तरफा जब वो, वो यूक्रेन में हमला कर रहा तो क्या विदिन एनिमीज हो गया ना, एनिमीज फ्रॉम the within, कि उसके बीच में एक दुश्मन पैदा हो गया Collective Security में। बट Balance of Power में ऐसे कभी नहीं होगा कि जो नाटो के देश हैं वो आपस में एक दूसरे पर हमला करेंगे। मान लो इंग्लैंड, फ्रांस, जो भी यूएसए, ये नाटो के देश हैं तो वो एक दूसरे पर हमला करेंगे, जो कभी नहीं होता, ठीक है। नेक्स्ट है scope of Collective Security is wider where is scope of Collective Security is wider where is it is narrow Balance of Power. जो Collective Security का स्कोप है बहुत ज़्यादा वाइडर है। क्यों कहते हैं कि वो कहते हैं Collective Security is a global system है, global system and all the nations are committed to life fight against the aggressive state. Even if a single nation become the threat to the nation's peace, international peace, all the nation join together and collective action. तो अगर एक देश पर भी हमला होता है तो सभी Collective Security पर सभी दुनिया के देश मिलकर वो इकट्ठे हो जाते हैं। लेकिन Balance of Power में ऐसा नहीं होता। अगर किसी पर हमला हुआ या कुछ भी है तो वो दो चार जितने भी देश शामिल उतने ही उसमें शामिल होंगे जो मेंबर उसके अलायंस में शामिल हैं। तो सिक्स पॉइंट है Collective Security is immediate action, Balance of Power is plan action. जब Collective Security में मान लो कोई भी हमला होता है तो इमीडिएट एक्शन लेते हैं कि हाँ हमला हुआ है तो चलो उसके देश के साथ जो अग्रेसर देश माना गया बाइकाट कर दो, सैंक्शन लागू कर दो, उसके पाबंदियाँ लगा दो या कुछ भी ऐसे है ना, उसे हरासमेंट करो जो कुछ भी है, उसे पब्लिक मीडिया में कहो, पब्लिक मीडिया में जो बोलो कि हाँ इसने गलत काम किया, इमीडिएट एक्शन था। लेकिन Balance of Power में क्या है, अगर किसी एक ने देश ने हमला दूसरे देश पर करना है तो पहले वो उसकी आर्मी को चेक करेगा कि मैं जिस दूस-, दूसरे दुश्मन जिसमें हमला करना चाह रहा हूँ, उस देश में कब्जा करना चाह रहा हूँ, उसकी कितनी आर्मी है, वो वेल प्लान्ड होगा। अगर मेरे देश की ज़्यादा आर्मी है, हथियार ज़्यादा है, मेरे पास न्यूक्लियर पावर ज़्यादा है, तब भी वो कोशिश करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा, ठीक है। तो नेक्स्ट पॉइंट है no place for the neutrality in collective security where it is possible in the balance of power. Collective security में कोई ये नहीं कह सकता कि चलो भी मेरे पर थोड़ा हमला हुआ, मैं बिल्कुल अलग रह जाता हूँ, न्यूट्रलिटी की रोल प्ले करता हूँ। सभी को कुछ ना कुछ रोल प्ले करना ही पड़ेगा, बट Balance of Power में आप ऐसा कर सकते हो। तो नेक्स्ट पॉइंट है the basis of a collective security is a mutual love, goodwill, where it is the mutual fear of the Balance of Power. जो Collective security में हमेशा क्या होता है, एक दूसरे की तरफ सहानुभूति होती है, एक दूसरे के लिए प्यार होता है कि हाँ हम देश में ऐसे उसका नुकसान नहीं देख सकते, डिस्ट्रक्शन नहीं देख सकते, ठीक है। बट Balance of Power में हमेशा क्या होता है, डर होता है, ठीक है ना, कि नहीं अगर मैंने इसका साथ नहीं दिया तो ये देश मुझ पर हमला कर देगा। नाइन्थ पॉइंट है international organisation essential for collective security not for Balance of Power. तो Collective security में जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है वो ज़रूरी होनी चाहिए, जैसे यूएनओ हमने बनाई हुई है, ठीक है ना, पूरी दुनिया ने, तो उसके लिए नेसेसरी रिसोर्स वगैरह भी दिए जाते हैं। लेकिन जो Balance of Power में ऐसे जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन होना ज़रूरी नहीं होती। तो डिफरेंट ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव इनका डिफरेंस होता है। जो Collective security का ऑब्जेक्टिव होता है वो क्या होता है, maintenance of the global peace, maintenance of the global peace, ठीक है, ये करना चाहते हैं। तो लेकिन Balance of Power में क्या करते हैं कि अपना उसका कुछ स्पेशल एजेंडा होगा कि हाँ मैं मतलब दूसरे देश में कोई तेल जो ऑयल है उस पर कब्जा करना चाहता हूँ, या कुछ उस एरिया के मैं कब्जा करना चाहता हूँ, तो उनका जो एम ऑब्जेक्टिव वो अलग हो सकता है। कंक्लूजन क्या है, After making the study of the similarities and dissimilarities of the collective security and Balance of Power, we can say that certainly that the purpose of the both system is the maintenance of peace. दोनों का चलो मानते हैं हम कि पर्पस क्या है कि पीस को क्रिएट करना, but yet there is a less similarities. हमने देखा उसकी six seven, six seven point थे, ठीक है, सिमिलैरिटीज के, मोर Dissimilarity, डिसिमिलैरिटीज के पॉइंट्स ज़्यादा वगैरह है। Collective security is a wider arrangement which wants to maintain the international peace and security without creating any groups of the bloc. It is a more democratic and universal is compared to the Balance of Power. एक एग्जाम्पल भी दी है उन्होंने Collective security वगैरह की कि in the principal system of the collective security is more effective, effective होती है, सक्सेसफुल होती है देन Balance of Power के। कहता जैसे मलपी इराक पर हमला किया था, तो इराक के क्यों किया था, क्योंकि वो कुवैत को छुड़ाना चाहते थे। यूनाइटेड नेशन ने मिलकर, यूनाइटेड देश के अंडर जो 26 देश हैं उन्होंने मिलकर ये चीज़ें वगैरह कुवैत को छुड़ाया, छुड़वाया था, क्योंकि वो इलीगल रूप से कुवैत पर कब्जा कर रहे थे। आई होप जी आपको चीज़ समझ में आ गई होगी। तो वंस अगेन बेटा मैं कहना चाहूँगी कि प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर किया करो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना प्लीज़।